aate ka halwa खाना तो सबको बहुत पसंद होता है तो आज हम बनाने वाले हैं पारंपरिक तरीके से, Simple तरीके से बिल्कुल aate ka halwa. तो इसके लिए मैंने एक कटोरी आटा लिया है तो सबसे पहले इस आटे को हम हल्का सा भून लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी नमी होती है, जो भी मॉइस्चर होता है ना, सारा सूख जाए और बिल्कुल इसको ड्राई हो जाए। तो हमें बिल्कुल इसको ड्राई रोस्ट करना है और इससे जो हमारा हलवा है ना, बहुत ही ज़्यादा दानेदार, बहुत ही बढ़िया अच्छा बनेगा। तो मैंने इसको सेक लिया है और उसमें जब खुशबू आने लगे तो उसके बाद में हम इसको, पहले हम इसे बिना घी के सेकेंगे, उसके बाद में मैं इसमें दो चम्मच घी डाल दूँगी, देसी घी। और उसके बाद में फिर हम इसको दोनों दो मिनट और इसे हमें भूनना है, क्योंकि हमने आटे को पहले से सेक लिया था तो थोड़ा अच्छा सा कलर आ गया, अच्छा भून गया था। और उसके अंदर घी डालकर इसमें हल्का सा दो मिनट तक और हमें सेकना होगा। तो जब इसका अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए उसके बाद में इतना ही भूनना है, बहुत बढ़िया खुशबू भी आने लगी है इसके अंदर। तो बस हमें इतना ज़्यादा भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है तो उसका कलर डार्क हो जाएगा और उसका खाना में टेस्ट जो है वो बिल्कुल अच्छा लगेगा। तो मैं इसके लिए चाशनी बना लूँगी। तो मैंने एक कटोरी इसमें चीनी ली है, जितनी आप ऐड करना चाहो उतनी चीनी ले सकते हैं। और उसमें मैंने पानी डाल दिया है और इस चीनी को हमको मेल्ट करना है, बिल्कुल चाशनी नहीं बनानी, सिर्फ चीनी को हमको मेल्ट करना है। तो मैंने चीनी को मेल्ट कर लिया है। उसके बाद में मैं इसमें डालूँगी येलो फूड कलर। ये ऑप्शनल, अगर आप डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो वैसे भी हमारा हलवा बहुत टेस्टी लगता है। तो सिर्फ कलर के लिए मैंने ये डाला है। तो इसमें मैंने येलो फूड कलर ऐड कर लिया है। उसके बाद में थोड़ी सी चीनी को मेल्ट होने देंगे, उसके बाद में थोड़ी सी इसमें बॉयल आ जाएगा। उसके बाद में हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो ये हमारी जो चाशनी है बिल्कुल बनकर रेडी है और हमारा जो आटा है उसको भी हमने अच्छे से भून लिया, आटा भी एकदम अच्छे से सिक चुका है।
ये देखिए फ्रेंड हमारा।
बिल्कुल हमको इतना ही सेकना, ज़्यादा हमको काला इसका डार्क कलर नहीं करना है, हल्का ब्राउन ही रखना है। तो ये हमारा आटा सिक चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे, हमने चाशनी बनाई थी चीनी की, वो चाशनी को हम इसमें धीरे धीरे ऐड करते जाएंगे और इसमें जितनी ज़रूरत है उतनी हम इसमें पानी या चाशनी जो है वो ऐड करते जाएंगे। तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि आटा जो है फूलता है उसके, इसलिए उसके अकॉर्डिंग हम इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया, इसको हम चलाते जाएंगे लगातार और जब तक कि हमारा जो चाशनी है बिल्कुल इस आटे में बिल्कुल अच्छे से घुल जाए। तो उसके बाद में मैं थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दूँगी। तो ये हमारा हलवा जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। हम इलायची पाउडर इसमें कूट कर डाल देंगे और सब ऊपर से मैं इसमें थोड़ा दो चम्मच और देसी घी डालूँगी ताकि इससे हमारे हलवे में बहुत अच्छी शाइनिंग भी आ जाएगी। तो ये मैंने इसमें देसी घी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सिर्फ वन मिनट और चलाना है, उसके बाद हमारा हलवा जो बनकर बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स ये हलवा बिल्कुल Simple है। थोड़ा सा मैंने इसमें नारियल का बूरा भी ऐड किया है, इससे हमारा जो हलवे का टेस्ट है खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। तो ये हमारा आटे का जो हलवा बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। बिल्कुल Simple नॉर्मल जो हमारी दादी नानी जो बनाती है aate ka halwa, Simple वैसे ही बनकर तैयार हुआ है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। Simple सा हलवा है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी बना के इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मुझे फेसबुक पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.